MentorJi क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं विजय फिर बायोलॉजी का डीजे बजाने के लिए आपके साथ तैयार हूं। आपके लिए बायोलॉजी को आसान बनाने के लिए फिर शुरू करते हैं नया सेशन। पिछले वीडियो में हमने कंप्लीट किया था चैप्टर फाइव के एक्सरसाइज क्वेश्चंस, और जल्दी ही मैं आपके साथ उसके एमसीक्यू, एसर्शन रीजन, बोर्ड में आए हुए दो टू मार्क्स, थ्री मार्क्स और लॉन्ग क्वेश्चंस उनके साथ भी धीरे-धीरे जुड़ते रहेंगे। इसी बीच अब शुरू करते हैं next chapter, chapter six, control and coordination. देखिए, ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, Control And Coordination. जीवन में कंट्रोल होना बहुत जरूरी है और जितने भी लोगों के साथ हम काम कर रहे हैं उनके साथ हमारा कोऑर्डिनेशन होना भी बहुत जरूरी है। इसीलिए बहुत सारे वर्ड्स के साथ हम को शब्द ये जोड़ते हैं, को यानी कि सी ओ, जैसे कोऑर्डिनेट्स में आपका आ गया कोलीग्स, कोमेट्स, इस तरीके से हम चीजों को जोड़ते हैं, यानी कि हमारे साथ काम करने वाले। उसी तरीके से हमारे शरीर में अभी हमने लास्ट चैप्टर में यानी कि लाइफ प्रोसेसेस में ह्यूमन के अंदर चार सिस्टम पढ़े। हमने पढ़ा डाइजेस्टिव सिस्टम, हमने पढ़ा आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, हमने पढ़ा एक्सक्रीटरी सिस्टम और फिर हमने पढ़ा ट्रांसपोर्ट सिस्टम। अब आप ध्यान से देखेंगे तो इन सभी सिस्टम्स को एक दूसरे से कनेक्ट करने वाला केवल एक ही सिस्टम है, इसीलिए इसके अंदर ब्लड है और ब्लड को हम क्या कहते हैं? ब्लड को हम कहते हैं connective tissue, fluid connective tissue. ये ब्लड ही है, ये हमारा ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी है ही है जो इन सारे के सारे सिस्टम्स को एक साथ जोड़ रहा है। क्या कर रहा है? इनको कोऑर्डिनेट कर रहा है।
इनका एक साथ कोऑर्डिनेशन, सब मिलकर एक साथ वर्क करें, उसके लिए हमारा सेंट्रल Nervous System क्या है, ये आपका सेंट्रल Nervous System ये भी रिस्पॉन्सिबल है। And central nervous system has brain and spinal cord. एक को कहते हैं हम ब्रेन, दिमाग सभी समझते हैं, और स्पाइनल कॉर्ड ये रीढ़ की हड्डी के अंदर छुपा हुआ होता है, हमारी एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिसे हम कहते हैं स्पाइनल कॉर्ड। तो ये सभी मिलकर इस तरीके से कोऑर्डिनेशन करते हैं। अब कैसे कोऑर्डिनेशन होता है, अब देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम का और ट्रांसपोर्ट सिस्टम का एक साथ कैसे मेल जोल है, कैसे कोऑर्डिनेशन है, मैं आपको समझाता हूं। डाइजेशन कंप्लीट हो गया इंटेस्टाइन में। अब आपने पढ़ा था एब्जॉर्प्शन। अगर इंटेस्टाइन से फूड ब्लड में एब्जॉर्ब होकर विलाई के थ्रू अगर ब्लड में एब्जॉर्ब नहीं होगा तो वो बॉडी पार्ट्स को कैसे डिस्पैच कर, करा जाएगा। तो अब आप समझ सकते हैं हाउ ब्लड इज इंपॉर्टेंट और how transport system is important. Otherwise तो खाना सारा पेट में ही रह जाएगा, इंटेस्टाइन में ही रह जाएगा और उसका फायदा पूरे शरीर के और बॉडी पार्ट्स में नहीं हो पाएगा। इसी तरीके से देखिए दूसरा रेस्पिरेटरी और ब्लड का रोल, उनका एक दूसरे के साथ जुड़ना किस तरीके से हमारे लिए बहुत जरूरी है। देखिए जी, ऑक्सीजन लंग्स तक पहुंची। अब लंग्स तक जब ऑक्सीजन पहुंची तो लंग्स के अंदर ऑक्सीजन एल्वियोली में पहुंच गई। एल्वियोली से वो ब्लड में मिक्स होती है और ब्लड उसे लेकर हार्ट में जाता है और फिर हार्ट से बॉडी पार्ट्स में जाता है। इसी तरीके से टिश्यूज से या बॉडी पार्ट्स से जो CO2 होती है वो वापस ब्लड के थ्रू हार्ट में पहुंचती है, जिसे हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं। ऑक्सीजन वाले ब्लड को हम ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं और ये हार्ट से फिर वापस हमारे लंग्स में पहुंचता है। लंग्स में एल्वियोली ब्लड के थ्रू CO2 सारी अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है and CO2 will be out. तो ब-, अगर ब्लड नहीं होगा तो लंग्स में ही CO2 आपकी O2 रह जाएगी, आगे जाएगी नहीं। और जब आगे नहीं जाएगी तो CO2 वापस कैसे आएगी? तो आप समझ सकते हैं कि how important the transport system. इसी तरीके से अब एक्सक्रीशन और ट्रांसपोर्ट सिस्टम की बात करते हैं। अगर एक्सक्रीशन के लिए ब्लड ही नहीं पहुंचेगा किडनी को, तो किडनी फिल्टर किसे करेगी? तो इसलिए आप समझ सकते हैं कि हर किसी सिस्टम का ब्लड के साथ कनेक्शन होना बहुत बहुत जरूरी है। और उसी कनेक्शन को अब हम किस तरीके से ये कंट्रोल होता है, ये आपस में एक साथ कैसे मिलकर काम करते हैं, इनके अंदर किसी भी तरीके की मिसहैपनिंग को, इनके बीच के मनमुटाव को, इनकी लड़ाई को होने से कैसे बचाया जा सकता है। भाई लड़ाई भी हो सकती है इनके बीच में, सिस्टम से कोई भी खराबी आ सकती है, कोई भी कनेक्शन कमजोर हो सकता है, कोई भी कोऑर्डिनेशन इनके पॉइंट बीच में लूज हो सकता है। तो वो सारे सिस्टम को मेंटेन करता है ये Control And Coordination के अंदर सीएनएस, जिसे हम कहते हैं सेंट्रल Nervous System. और ये किस तरीके से मिलजुल कर सारे ऑर्गन्स को और ऑर्गन सिस्टम को एकजुट होकर काम कराता है, इसी को हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो दिस इज द आउटलुक और introduction what we are going to have in this chapter. So let's start the nervous system. अभी मैंने आपको बताया, अब ये Nervous System बड़ा इंपॉर्टेंट, अब आप इसको शुरू करते हैं। देखिए Nervous System, Nervous System की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है आपकी neuron. Neuron is the structural and functional unit of nervous system. अब अगर इसके डायग्राम पर हम फोकस करें तो ये बिल्कुल ऐसी दिखती है जैसे कि एक पेड़ की शाखाएं, एक ब्रांचेस हों। तो ये इस तरीके से हमें पेड़ जैसी महसूस होती है। तो अब हम इसके डायग्राम के ऊपर फोकस करते हैं। ये इस तरीके से पेड़ जैसी स्ट्रक्चर है जिसमें आप देख सकते हैं इसमें बड़ी ब्रांचेस हैं और फिर इनसे और छोटी ब्रांचेस निकल रही हैं। जैसे हर सेल में न्यूक्लियस होता है, ऐसे ही इसके पास भी न्यूक्लियस है। जैसे हर सेल के पास साइटोप्लाज्म होता है, ऐसे ही इसके पास भी साइटोप्लाज्म है। तो अब लेबलिंग की बात करते हैं। देखिए जी, ये बड़ी ब्रांचेस इसकी कहलाएंगी डेंड्रॉन्स। डेंड्रॉन्स मतलब large branches, large tree like branches.
Similarly these are dendrites, small tree like branches, small tree like branches. तो बड़ी ब्रांचेस को हमने क्या नाम दिया? हमने उसको नाम दिया डेंड्रॉन्स। छोटी ब्रांचेस को हमने नाम दिया dendrites. Next it is the cytoplasm, जिसको हम नाम देते हैं neuroplasm, and this is the nucleus, and this above, ये पूरा का पूरा जो आपको पेड़ लाइक स्ट्रक्चर पूरी दिखाई दे रही है, इसे हम कहते हैं साइटोन और पेरिकैरियन और सेल बॉडी। इसको हम एक ही चीज को, ये ऊपर का आउटर पार्ट जो है, ये आपका सबसे अपर पार्ट, इसे ही तीन नाम से जाना जाता है। या तो इसे आप कह दीजिए साइटॉन, या कह दीजिए पेरिकैरियन, या कह दीजिए सेल बॉडी। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट पर। ये पूरा का पूरा हिस्सा बचा हुआ, ये कहलाता है axon. That is the second part of neuron. अब इस एक्सॉन के ऊपर किसी किसी न्यूरॉन में श्वान सेल्स होती हैं। ये जो मैं सेल बना रहा हूं, these are Schwann cell. So these are Schwann cells. These cells may secrete, may or may not secrete. अब हो सकता है ये माइलिन शीथ सिक्रीट करें और ये माइलिन शीथ सिक्रीट नहीं करें। अगर ये माइलिन शीथ सिक्रीट करती हैं तो ऐसी न्यूरॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन कहलाती है और ये नॉन माइलिनेटेड। तो अब इस बेसिस पर आप बीच में एक और स्पेशल पॉइंट देख रहे हैं, आप जगह जगह ये गड्ढे देख रहे हैं, these are nodes of Ranvier. ये जिसमें भी माइलिनेटेड न्यूरॉन्स जो भी होंगी वो इन नोड्स ऑफ रेनवियर को भी रखेंगे, जिसकी वजह से कंडक्शन थोड़ा सा फास्ट हो जाता है, थोड़ा डिफरेंस आता है। तो ये अलग-अलग हिस्सों में हमें दोनों तरीके की न्यूरॉन्स मिलती हैं। ये आपके सिलेबस में है नहीं, ये जानकारी के लिए मैंने बताया था, तो इस पर ध्यान रखेंगे। उसके बाद ये तीसरा हिस्सा है, और ये तीसरा हिस्सा है आपका नर्व एंडिंग्स और एक्सॉन एंडिंग्स। ये तीन हिस्सों से मिलकर आपकी पूरी न्यूरॉन बनती है। देखिए आपको यहाँ भी दिए हुए हैं ये, हम इसकी बात करें so that is also given in your book. तो इस बुक में आप देखेंगे so we have the nerve endings, this is axon, this is dendrite, nucleus and cell body. So all these different parts we have discussed already, इनको अभी हमने पढ़ा है। तो सिंपली अगर हम सिंपल एक बात करें तो न्यूरॉन को हम तीन बेसिक पार्ट्स में बांट सकते हैं। पहला सेल बॉडी, दूसरा एक्सॉन और तीसरा एक्सॉन और nerve endings. So these are the different parts of the neuron, and neuron is the structural and functional unit of nervous system. तो ह्यूमन Nervous System में या जिनमें भी Nervous System होता है सभी के अंदर ये कॉमन है। Little bit there is a difference in the structure and their different parts, थोड़ा बहुत अंतर होता है। जैसे जितना ज्यादा हम जितने डेवलप्ड ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे ह्यूमन मोस्ट डेवलप्ड एनिमल, तो इनमें बहुत बेहतरीन हमारे अंदर बहुत अच्छे तरीके से Nervous System पाया जाता। तो ये हमने बात करी न्यूरॉन्स की। अब इसको मैं आपको शेयर कर रहा हूं, इसको आप क्यूआर कोड को एक्सेस करें ताकि ये आपके लिए फायदेमंद हो, फ्यूचर नोट्स की तरह आपके पास रहे और आप इसका यूटिलाइजेशन कर सकें, क्योंकि नोट्स आपके पास होना, जितना हाथ से लिखेंगे, जितना रिपीटेड राइटिंग पर ध्यान देंगे, उतना ही आप सब्जेक्ट को अच्छा बना पाएंगे, उसमें स्ट्रांग हो पाएंगे, क्वेश्चंस के आंसर्स दे पाएंगे। I think this is enough time to scan this. Next move to the other part. अब यहाँ पर एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। हमारे शरीर में होते हैं सेंस ऑर्गन्स, और इन सेंस ऑर्गन्स के अंदर होते हैं रिसेप्टर्स। तो हमारे सभी सेंस ऑर्गन्स में अलग-अलग रिसेप्टर्स पाए जाते हैं, और ये एक नंबर का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड के अंदर अक्सर आ जाता है। तो देखिए जी, सबसे पहले आई की बात करते हैं। आई के अंदर हमारा सेंस ऑर्गन होता है जिसका नाम है फोटो रिसेप्टर।
आपने फिजिक्स में ये पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो वो भी हम अभी लेकर चलेंगे। रोड्स एंड कोन्स रेटिना के अंदर पाए जाते हैं और इनका काम है टू डिटेक्ट, टू डिटेक्ट लाइट। तो ये लाइट डिटेक्ट करते हैं। दूसरी बात करते हैं जी हम ईयर की। ईयर के अंदर होते हैं जी आपके, ईयर के अंदर photo receptors, sorry phono, phono receptors ear के अंदर, और इनका काम है टू डिटेक्ट साउंड। ये साउंड को डिटेक्ट करते हैं। Next we have the eye, then ear, then we have the nose. In nose we have phono हो गया आपका ईयर में, नोज में होता है आपका ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स, olfactory receptors to detect smell. अभी आपने MentorJi पर ही एनवी सर की क्लास में जरूर पढ़ा होगा ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स के बारे में, तो ऑल्फैक्टरी वर्ड यहीं से ही लिया गया है, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर से। उसके लिए अलग से कुछ रटने की जरूरत नहीं है। नोज के बाद हम बात करते हैं स्किन की। स्किन के अंदर we have two receptors in skin and these receptors are mechanoreceptor and thermoreceptors. Mechanoreceptors and thermoreceptors. Mechanoreceptor का काम है to detect pain and pressure, and for thermoreceptor to detect temperature, that means hot and cold. उसको डिटरमाइन करने के लिए हमारा होता है ये thermoreceptor. Then in last we have tongue. Tongue we have the gustatory receptors.
And the gustatory receptor has the job to detect taste. अब ये फाइव सेंस ऑर्गन्स हैं और पांचों के पांचों सेंस ऑर्गन्स में मैंने आपको बताया कि वो कौन-कौन से, हालांकि बस बुक के अंदर आपको दो आपको दिखाए गए हैं, दिए गए हैं, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, क्योंकि ये कुछ भी पूछा जा सकता है। So here you have the gustatory receptors and olfactory receptors, but there are other receptors also. फिर ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपको फ्यूचर के लिए रखनी भी चाहिए सेव, और ये इंपॉर्टेंट है। तो मैं फिर आपको इसको शेयर कर रहा हूँ क्यूआर कोड के लिए, तो उसमें आप ध्यान रखें, सेव रखें इसे और आगे नोट्स बनाएं इसके, ताकि आपके लिए ये यूजफुल हो सके। So I think it is enough time to have this. Let's move to next. अब देखिए ध्यान से यहाँ पर कि किस तरीके से होता है, ये अब आपको समझा रहे हैं कि द इंफॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन, अब इसको समझते हैं हम कि कैसे इंफॉर्मेशन कोई भी ट्रैवल करती है। देखिए जी, आपका जैसे सपोज कीजिए कोई चीज भी हमने, अब एक और इसको समझने से पहले एक और चीज समझते हैं, जंक्शन। जंक्शन जो होते हैं वो हमारी बॉडी में तीन तरीके के होते हैं। एक होता है between one neuron to other, यानी कि दो न्यूरॉन्स के बीच में जंक्शन। एक होता है बिटवीन न्यूरॉन एंड मसल, जिसे हम कहते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। और एक होता है आपका तीसरा between neuron and gland, that is named as neuroglandular junction. Commonly यही सारे जंक्शंस हमारे शरीर में साइनेप्स कहलाते हैं। इनको ही हम नाम देते हैं synapse. These are named as synapse.
इन्हें ही साइनेप्स नाम दिया जाता है। अब आप अपनी बुक में देख सकते हैं कि आपको ये दिया हुआ है, देखिए न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जिसकी मैंने बात की, जो कि नर्व्स, ये देखिए एक्सोन, एक्सोन के बाद एक्सोन एंडिंग्स और एक्सोन एंडिंग्स ये मसल फाइबर्स के साथ जुड़े हुए हैं और इसका ये और बड़ा व्यू आपको दिखा रखा है। तो अब ट्रेवल किस तरीके से करता है, देखिए एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन के बीच में, या एक न्यूरॉन से आपका दूसरे मसल के, एक न्यूरॉन से मसल के बीच में, या एक न्यूरॉन से ग्लैंड के बीच में किस तरीके से ये ट्रेवल करता है, इसको समझते हैं। That is very very important. तो अब आप इसको भी क्यूआर कोड से पहले स्कैन कर लीजिए, फिर उसके बाद मैं इसको समझाता हूं कि how is it useful for you, कि किस तरीके से ये जंक्शंस वर्क करते हैं, ये साइनेप्स वर्क करते हैं। Let's see, just share this QR code, then we will proceed. या अब आप आसानी से इसको फ्यूचर यूज के लिए रख सकते हैं। I think it is enough time. So next is, अब होता क्या है कि हमेशा axon endings of one neuron is always against dendrites of other neuron. एक न्यूरॉन की एक्सॉन एंडिंग्स हमेशा दूसरे न्यूरॉन की डेंड्राइट्स के सामने होती हैं। अब आप इसको इस तरीके से समझिए कि जैसे कि ये है एक्सॉन और ये हो गया जी एक्सॉन एंडिंग, इनके सामने होती है दूसरे के डेंड्राइट्स। ये हो गया जी आपका dendrite of other neuron, that is axon of one neuron, of one neuron. एक न्यूरॉन के एक्सॉन, एक्सॉन एंडिंग्स दूसरे न्यूरॉन की डेंड्राइट्स के सामने होते हैं। अब जो ये एक्सॉन एंडिंग्स हैं इसके अंदर छोटी-छोटी गोलियां होती हैं बहुत सारी, इनको कहते हैं हम neurovesicles. Vesicles, these are named as vesicles.
and these contain neurotransmitter. These contain neurotransmitter. For example, जैसे these contain neurotransmitter. So these contains neurotransmitter. अब ये न्यूरोट्रांसमीटर में आपका एग्जाम्पल है एसिटलकोलाइन। इसमें बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया भी होते हैं। आप यहां भी देख रहे हैं स्पेशली लिखा हुआ है माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया भी होते हैं। अब होता क्या है, जैसे ही एक्सॉन को, इस एक्सॉन को that gets the impulse, gets the message और इंपल्स, तो ये वेसिकल्स आगे की तरफ मूव करना शुरू कर देती हैं। ठीक है जी। As they reach the boundary of this dendrites, तो ये आप गैप देख रहे हैं, that is named as synaptic cleft. इसे साइनेप्टिक क्लेफ्ट कहते हैं और ये यहां पर आकर ये फट जाती है और ये साइनेप्टिक क्लेफ्ट से ये एसिटल कोलाइन है यहां पर फैल जाता है और इनकी सरफेस पर रिसेप्टर्स होते हैं। ये हो गए आपके रिसेप्टर्स और ये रिसेप्टर्स जो डेंड्राइट्स की सरफेस पर पाए जाते हैं वो इस केमिकल को रिसीव कर लेते हैं और इस तरीके से एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन को मैसेज ट्रेवल करता है। So this is the mechanism at synapse. मैं फिर दोबारा से इसे दोहरा रहा हूं। जो ये वैस, जैसे ही एक्सॉन को कोई मैसेज मिला, जो ये वेसिकल्स हैं ये साइनेप्टिक क्लेफ्ट की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। वहां पर पहुंचकर ये क्लेफ्ट की बाउंड्री पर यानी कि एक्सॉन एंडिंग्स की बाउंड्री पर रप्चर हो जाते हैं, इनका सारा केमिकल बाहर आ जाता है और फैल जाता है साइनेप्टिक क्लेफ्ट में। साइनेप्टिक क्लेफ्ट से ये रिसीव कर लिया जाता है रिसेप्टर्स के, जो कि डेंड्राइट्स ऑफ अदर न्यूरॉन की सरफेस पर पाए जाते हैं, और इस तरीके से ये मैसेज एक न्यूरॉन से दूसरी न्यूरॉन को पास कर दिया जाता है थ्रू साइनेप्स, जो आपको यहां पर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में बता रखा है और समझा रखा है। तो यही हमने समझा। अभी तक हमने पढ़ा न्यूरॉन्स क्या होते हैं, हमने न्यूरॉन्स की स्ट्रक्चर को समझा, उसके पार्ट्स को समझा, उसके फंक्शंस को समझा, अलग-अलग रिसेप्टर्स क्या होते हैं उनको समझा, और हमने ये भी समझा कि किस तरीके से साइनेप्स पर वर्क होता है, कैसे साइनेप्स काम करता है। अब देखिए यहां पर एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, let's focus on that question, that is very very important. देखिए जी, अब आप देखेंगे तो पहले तो यही चीज जो अभी हमने पढ़ा उसको ही इन्होंने दे रखा है। देखिए ये that is not a new thing, easily आप समझ सकते हैं, और मैं बिल्कुल बुक को साथ लेकर चलता हूं ताकि आपको उसको समझने में बिल्कुल भी कोई दिक्कत ना हो। देखिए दिस इंफॉर्मेशन, यानी कि कोई भी इंफॉर्मेशन जो हमें सेंस ऑर्गन्स के थ्रू मिलती है, acquired at the end of dendrite tip. अभी मैंने आपको बताया था कि डेंड्राइट टिप्स पे तो set of a chemical reaction that creates an impulse, electric impulse. अब ये इलेक्ट्रॉन्स में से में जैसे करंट डेवलप होता है पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज, उसी तरीके से ये डेवलपमेंट होता है, same, nothing different. This impulse travel from dendrite to the cell body. अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। ये आप इस तरीके से समझें कि सबसे पहले क्या आ गया, डेंड्राइट, डेंड्राइट से वो आगे जाएगा सेल बॉडी। ये बहुत बार बोर्ड में आ चुका है फ्लो चार्ट। अब सेल बॉडी से ये क्या कह रहे हैं, along the axon to its end, फिर ये पहुंचता है एक्सॉन को और फिर पहुंचता है ये एक्सॉन एंडिंग्स को। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है कि डेंड्राइट, डेंड्राइट से सेल बॉडी, सेल बॉडी से एक्सॉन और एक्सॉन से एक्सॉन एंडिंग्स। अब एक्सॉन एंडिंग्स के बाद आप स्पेशली देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है इन्होंने, एक्सॉन एंडिंग्स के बाद the end of the axon, the electrical impulse sets off and release of some chemicals, क्योंकि यहां पर आ गया आप साइनेप्स, और साइनेप्स में मैंने आपको बताया था कि एसिटल कोलाइन जैसे केमिकल्स निकलते हैं। तो जब तक ये पूरा डेंड्राइट से एक्सॉन एंडिंग्स तक है तो यहां पर है ये इलेक्ट्रिक।
और जैसे ही ये आपका एक्सॉन एंडिंग से दूसरे के डेंड्राइट्स को जाएगा, दैट बिकम केमिकल। तो ये आपको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखना है। देखिए आगे ये क्या कह रहे हैं, these chemicals across the gap और synapse and start a similar electrical impulse in the dendrite of next neuron. अब साइनेप्स से कहां पहुंच गया, डेंड्राइट ऑफ नेक्स्ट न्यूरॉन। तो ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम में, कई बार ये आपसे पूरा पाथवे पूछा जा सकता है कि एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन को किस तरीके से मैसेज ट्रेवल होता है। तो हमने वही डिस्कस किया कि how message is travelled from one neuron to other, one neuron के डेंड्राइट से अदर न्यूरॉन के डेंड्राइट तक कैसे पहुंचा, ये पूरा पाथवे अभी मैंने आपको लिखकर बताया। मैं फिर इसको शेयर कर रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको मार्क करके रखिए, that is very very important for you for board exam. बहुत बार ये एक नंबर में तो एमसीक्यू में गिनती नहीं है, इतनी बार ये पूछा जा चुका है। I think it is enough time to scan this, let's move to next. अब देखिए आगे क्या कह रहे हैं, आगे ये कह रहे हैं कि this is a general scheme of nervous impulses travel in the body. इस तरीके से ये एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन को ट्रेवल करता है। अब नेक्स्ट देखिए, A similar synapse finally allow delivery of such neurons from neurons to other cells such as muscles and glands. वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, इससे पिछले वाले सेक्शन में हमने पढ़ा था, जो इससे पिछले बोर्ड में मैंने आपको तीन जंक्शन लिखवाए थे, neuron to neuron, neuron to muscles and neuron to gland. वही चीज ये कह रहे हैं आपसे। अब यहाँ पर फिर एक तीन नंबर का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है जो कई बार बोर्ड में आ चुका है कि अब आपको एक न्यूरॉन दे दिया और न्यूरॉन के बेसिस पर आपसे डायग्राम दे दिया। आप सबसे पहले पूछ लिया आपसे identify the parts of neuron where information is acquired. तो अभी हमने पढ़ा that must be where information is acquired, that is dendrite. तो इसका आंसर क्या होगा, डेंड्राइट। दूसरा आपसे पूछा जा रहा है through which information travels on electric impulse, so that must be axon. Travel किस पर होती है, एक्सॉन। फिर तीसरा आपसे इससे पूछा जा रहा है कि where this impulse must be converted into chemical onward transmission, so that is synapse.
तो इस तरीके से ये बोर्ड में कई बार आ चुका है कि आपसे डायग्राम बनवा लिया तो वन एंड हाफ मार्क्स का तो डायग्राम हो गया और वन एंड हाफ मार्क्स का आपके ये तीन पॉइंट हो गए, इनको मार्क करा लिया और इस तरीके से ये तीन नंबर का क्वेश्चन डेवलप हो गया या आपको अलग-अलग कोई सा भी एक पार्ट एमसीक्यू में पूछ लिया गया। तो बच्चों हमने शुरू किया आज Control And Coordination, जिसमें हमने पढ़ा कि कैसे कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन होता है और इसमें सेंट्रल Nervous System किस तरीके से इन्हें एक दूसरे के साथ जोड़ता है। उसके बाद हमने सेंट्रल Nervous System की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट को समझा जो कि है न्यूरॉन, और उसके बाद हमने समझा कि किस तरीके से रिसेप्टर्स होते हैं, फिर हमने समझा कि कैसे साइनेप्स वर्क करता है, और फिर हमने समझा कि किस तरीके से बॉडी के अंदर एक न्यूरॉन से दूसरी न्यूरॉन तक मैसेज पहुंचता है या एक न्यूरॉन से दूसरे आपके मसल्स पर पहुंचता है या एक न्यूरॉन से ग्लैंड पर पहुंचता है और किस तरीके से ये वर्क करते हैं। तो आज इतना ही हम इस वीडियो में रखते हैं। आगे इसी तरीके से जुड़े रहिए, सुनते रहिए, समझते रहिए चीजों को और बायोलॉजी को वीजे के साथ ऐसे ही आसान बनाते रहिए और बायोलॉजी का डीजे यूं ही बजाते रहिए। तो मिलेंगे फिर, फिर कर-, करेंगे शुरुआत एक और नई क्लास के साथ MentorJi पर। धन्यवाद।